अगर हमें हार्ट अटैक से बचना है थी वाइट्स जी सॉल्ट जी शुगर दिया मैदा दिफलोर जो इस थी वाइट पावडर्स और तो भी अवाइड़ एस मच अपॉसिबल सारी भी हार्ट अटैक कर सकता है नधी नाधाब आप देखरे हैं Zero TV Net और आपका मेजबान हाजरे खिर्मत है लेकर एक और स्पेशल पॉड़कास्ट जी हाँ आप जानते हैं पॉडकास्ट में हम करंड चीजों को लेके करंड मसलों को लेके बात करते हैं और आज हम बात करने जारे हैं उन मौतों की जो एक RS की वज़़ से हम देख रहे हैं यूथ पे हो रही है। जहां बाईस साल की बच्ची भी मर रही है, वहां पर एक तीस साल का लड़का भी मर रहा। क्यों ये मौते इतनी जयादा हो रही है और काडिय करेस इतना जयादा क्यों हो रहा है कश्मीर में? इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ है डॉक्टर खालिल महियूरीन साथ, हैड़ अब डिपार्टमेंट कार्डियोलजी, गर्मन मेडिकल कॉलेज स्वीन अगर, डॉक्स अब आपका प्रोग्राम में बहुत बहुत अस्रीवा लिए, डॉक्स अब क्या वजा है ये मौत साथीश्ट एश्या और डिफर्ट कंट्रीश अदे वर्ल्ड, इसके पीछे दो अहम अच्छी कारण हैं जो हमें दिखने रही है, सबसे पहली बात जो मैंने पहली भी बोला, इंडिस्ट्रेल रिवलुशन के बाद, डेमोग्रैफिक शिफ्ट हुआ, विलिजिस साथ एऽेश्ड भी ऐर्निंग अर्फ और और यॉर्प में भी हुआ, ओसे में भी हुआ, ईंडिया में भी हुआ, साथ एस्ट इस एश्या में और बाकी में अपंट्रीज्ड मैं بी, इंडिस्ट्रेलइजेशन के दुक्श अर्बदद्बनिशन हो गई, … मतर्बनिशन हो Okay, third increase in the body weight, obesity, availability of the fast foods, smoking, and citrus. यह characteristics है किसी भी industrial society की, particularly अगर वो educated ना हो about it. So, what this obesity, smoking, ultimately do it, obesity के बाद diabetes होता है, citrus की वज़े से smoking, उसके बाद all these conspire, salt consumption, industrial societies में ज्यादा है, compared to the tribal societies. So, उसकी वज़े से hypertension है. So, all these are leading to a disease called coronary artery disease. यह coronary artery disease के risk factors है, blood pressure, diabetes, smoking, obesity, citrus. यह हमें पहले देखना है कि यह काम काम शुरू हुआ, यह 90th century की बात है. जब यॉरप में industrial revolution शुरू हो गया, अब यहाँ पर ऐसा हो रहा है. So, we have to be careful, अगर हमें hot attack से बचना है, cardiac arrest से बचना है, we have to have some counter-urbanization ideas, like we have not allow ourselves to enter in the rat race के ज्यादा साटर कंजप्शन हो तो hypertension हो जाएगा, unnecessary, excessive use of the vehicle, unnecessary use of food, unnecessary use of his drinks and the cold drinks, unnecessary use of excess amount of food. इसी भी society में, आप देखिए, for example, साओधिया अरबिया में after the oil boom, या बाकिए societies में जो पहले बहुत गरीब थी, आप उनका, जब suddenly poor boom हो गया, आप वहाँ पर diabetes देखिए आज. जो food boom है, जो economic boom है, उसकी वज़े से ये चार-पांच चीज़े जब society में आ गए, तो heart attack होनी होनी है. दूसरा important चीज़ है, जो पहले 50 years earlier नहीं था, आप information बायास है, आप यहां पे आपने तक्निप के और आप यहां पे आगई है, पहले भी sudden death होती थी in a 22-year-old female, आज भी होती है, मगर आज का it will be noticed, पचास साल पहले यह ख़बर पहुंच आने तक, there were the technical difficulties, today is a matter of a global village, Australia में, यॉरप में, कहीं पे, इंडोमा निकोबार में, कुछ भी हो जाएगा, it is known, उसकी वज़े से भी, थोड़ा सा, you are more alert, you are more sensitized to this issue. पहले हमें contain करना है, coronary artery disease epidemic, recently COVID pandemic था, मैं कहता हूँ कि, हम देख रहे है, मेरे respective colleagues देख रहे है, in the UTF Jane, or in the rest of the country, or in the different status, एक epidemic है, coronary artery disease था, पहले counter epidemic होता था, hepatitis epidemic होता था, smallpox epidemic था, polio epidemic था, आज degenerative disease का epidemic है, आज obesity का epidemic है, आज hypertension का epidemic है, आज coronary artery disease का epidemic है, यह वभाई सुरेथ हाल हमें control करनी है, हमारा concept था, पहले कि epidemic होगा, communicable disease का, like COVID, यह non communicable disease epidemic है, which we have to recognize it, because otherwise this is going to wreak a disaster in the human society as it is doing now. अब दूसरा important point, conventionally पहले 40 साल के बाद या 50 साल के बाद या साट साल के बाद patient को heart attack होता था, आज जैसे आपने बताए, heart attack in young, heart attack in young का मैं हमने जो identify reason किया, जो research available है, one of the very important reason is smoking, अगर कोई 30-year-old, 35-year-old या 25-year-old patient को heart allergy system बालते हैं, usually, most of the time, these people are two packs, one pack, they are very heavy smokers, so young and heart attack, one is heart attack epidemic, second is young population heart attack, I will incumulate smoking as a very important factor, smoking should be legally banned, if we have to have a healthy society, which is very important, now, cardiac arrest है, like normally, blood comes from the heart, heart is a pump, if it stops pumping, the bullet does not go to the brain, one of the blood does not go to the brain, person becomes unconscious, falls down, अगर heart ने दोबारा काम शुरू किया, recover, इसको सिनकों बोलते हैं, नहीं recover किया, इसको cardiac arrest बोलते हैं, cardiac arrest को इस वबाह, जो coronary disease का epidemic है, उसके बगार भी बहुत ही important reasons है, एक एक bad genes, लाइक एक condition है, hypertrophic cardiomyopathy, ये muscle disease of the heart, heart attack का मतब हो गया, नारी में block आना, मगर muscle disease में नारी में ठीक होती है, दूसरा है, arrhythmogenic right ventricular dysplasia, bad genes, तीसरा एक condition है, long cutie syndrome, bad genes, चावता एक condition है, जिसको बोलते है, brigada syndrome, bad genes, genetics भी important है, for causing the muscle disease of the heart, or causing abnormal electricity of the heart, and causing a sudden death. अब मैं, I will come to you, अब आपके क्या relevance है, ये social media, जो मैं इंटर्वी दे रहा है, इसका आपके क्या relevance है, जेनेटिक स्था, मैं इतना बताऊंगा, मैंने पहरे भी बताया किये, every school-going child should have an ECG, every school-going child should at least have a physical examination, जैसे आज आते हैं, अच्छे स्कूल में, फिशन इसकामें दीज, उनको लगा कोई abnormal heart, abnormal x-ray, abnormal ECG, this person can be referred to their cardiologist for an echocardiogram, for a reviewing of the ECG, this I will recommend, two, I will strongly recommend किये, जो आज, patients मों जो जिम के लिए जाते हैं, they are on extra, suddenly go to the gym, जो who are playing the soccer, like अब दिखते हैं, football field में sudden death सोती है, who are playing the soccer, who are playing the football, whatever, cricket or heavy exertion, I will recommend they should bear a minimum, see a physician or a cardiologist, before starting, such kindness of, citriness, involving the citriness kind of an exercise, this is another recommendation from my part, third, मैंने पहले भी बताया, for the reasons, बराच, multiple reasons के वज़े से, cold I will take it as a risk factor for heart attack, Kashmir is a bad winter, there are multiple reasons, which I need not discuss, because of constant streams of time, सर्दी भी heart attack कर सकता है, सर्दी भी brain haemorrhage कर सकता है, सर्दी भी uncontrolled hypertension कर सकता है, सर्दी भी leg में कुलाट कर सकता है, सर्दी भी लेगस में कुलाट कर सकता है, it is not a luxury, it is a necessity for the human survival, so there is a field called what is known as biometrology, वो basically ये handle कर दे देना है, the relationship of the weather and the health, उसके बाद I will recommend बहुत सच्छ सिंपल चिज़ है, heart attack is a lifestyle disease, that means God, nature has kept a lot in my hands, if I smoke, I have to do that, I will get a heart attack, if I do restrain the salt and do not take drugs, hypertension कि भी भीपते है, so we have to modify our lifestyle, three whites, the salt, the sugar, the madha, the flour, these three white powders are to be avoided, as much as possible, proper sleep, there is no reason why one should not sleep six or seven hours, जिनकी सिलीब इस्रुटिट है, और जिनको नाइट शिप्ट साह, उनको नेरी आटी डिसके जादे चान्स है, ये में खुद नहीं बहु रहा है, तेर आटे के जादे जादे चान्स है, there is a particular research available on the issue, in the international journal, proper sleep, and what I keep on saying, जो महत्मा गांदी जी ने कहा है, I always quote it, that don't take stress, nature has everything to sustain, but nothing to satisfy the greed of the fume, but the door commenter is, nature has its mechanism for the survival, thank you very much. बहुत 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 बात करने के लिए तो नाजरीन ये थे डॉक्टर खालिद महीदीन साहब जिन से आजर ने बात कियो और हमने कुछ एहम पॉइंट्स पर डिस्कुर्शन किया, कुछ एहम मुद्धों पर हमारी तवज्जो मर्कूस कराई है तो आपको भी इन पॉइंट्स को सोचना पड़ेगा समझना पड़ेगा और जो खास बात ने कही है कि हमें रैट रेस में नहीं आना है, जो परवाले ने दिया है उसमें शुक्र अदा करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए, आज के पॉड़कास्ट में बस इतना है इन्शाला ऐसे किसी और पॉड़कास्ट में आपसे होगी मुलाका तब तक के लिए, अलाहाफिस